ज़िंदगी की सबसे बड़ी सच्चाई मौत, यानी कि डेथ। जो भी इंसान इस दुनिया में पैदा हुआ है, कभी ना कभी उसे मरना भी है, जाना भी है। इमेजिन कीजिए एक परिस्थिति कि आपकी आंखों के सामने किसी की डेथ हो जाती है। ऐसे में आप क्या करेंगे? सबसे पहली चीज हमें ये एसर्टेन करना होगा कि वो डेथ है। डेथ के दो ही इंडिकेशन है, नो ब्रीदिंग, नो पल्स। जब ये दोनों चीज आप इंश्योर कर लेंगे तो आप समझ जाएंगे कि ये क्लिनिकल डेथ है, जिसे हम कार्डियक अरेस्ट भी बोलते हैं। कार्डियक अरेस्ट के दौरान, यानी कि क्लिनिकल डेथ के दौरान, पहले 10 मिनट में बॉडी में एनफ ऑक्सीजन होता है, न्यूट्रिएंट होता है, यानी कि उसको वापस जिंदा किया जा सकता है। खास तौर पे पहले 4 मिनट में तो ब्रेन के सेल भी नहीं मरते हैं। ब्रेन के पास एनफ ऑक्सीजन और न्यूट्रिएंट होता है उसे जिंदा रखने के लिए। तो इस दौरान आपको क्या करना है ये समझने से पहले आपको ये समझना होगा कि इस दौरान आपको क्या नहीं करना है। आपको वो जो पहला 4 मिनट है उसे वेस्ट नहीं करना है। वेस्ट करने का एक तरीका कि आप पैनिक कर देंगे, हॉस्पिटल ले जाना है ये सोच या ले जाने लगेंगे, लेकिन 4 मिनट तक आप किसी भी हॉस्पिटल में नहीं पहुंचा पाएंगे। इसीलिए उस 4 मिनट को आपको जुडिशियसली यूज करना है। कुछ लोग जो थोड़े बहुत ट्रेंड होते हैं वो सीपीआर करना शुरू कर देते हैं, that is called cardio pulmonary resuscitation. CPR में डेथ को रिवर्स करने के जो चांसेस होते हैं वो अधिक से अधिक 10% ही होते हैं, यानी कि 90% चांसेस हैं कि ये जो क्लिनिकल डेथ है, कार्डियक अरेस्ट है, ये परमानेंट डेथ में कन्वर्ट होने वाला है। तो सीपीआर भी नहीं करना है, तो फिर क्या करना है? Cardiac compression plus external defibrillation, cardiac compression plus external defibrillation, ये दोनों स्टेप अगर आप ठीक से कर पाएं तो 80% तक चांसेस हैं कि आप उस इंसान को जिंदा कर पाएं। अगर ये ट्रेनिंग आप लेना चाहते हैं कि किस तरह से आप किसी के काम आ सकते हैं, तो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च संडे को सुबह 11 बजे मैं आपको मिलूंगा लाइव सिर्फ और सिर्फ कोरोना काल डॉट टी वी में। और आप अपने आप को ट्रेनिंग के लिए प्रिपेयर कीजिए। ट्रेनिंग के लिए प्रिपेयर करने के लिए कुछ सामग्री, कुछ मटेरियल आपको इकट्ठे करने होंगे। Number 1 T shirt, number 2 2 litre का कोका कोला का एक बॉटल, नंबर 3 3 या 4 रबर बैंड, नंबर 4 कुछ अखबार, 1 किलो 1.5 किलो पुराने अखबार। ये सारे मटेरियल लेके तैयार रहिए। 11 बजे मैं आपसे मिलने वाला हूँ। हो सकता है ये ट्रेनिंग किसी के काम आए, उसको इस दुनिया में थोड़े दिन और जिंदा रखने के लिए। ऑल द बेस्ट, धन्यवाद, जय हिंद।